Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एशिया का कोई व्यक्ति था, इसके बारे में क्लैरिटी नहीं है बहुत कि एग्जैक्टली किस देश का था, लेकिन आ, ऐसा लगता है कि वो पिछड़े इलाकों में रहता था और किसी ने उसको पूछा, किसी पढ़े लिखे व्यक्ति ने उसको पूछा कि तुम क्यों Prabhu Yishu पर विश्वास करते हो, उसने क्या किया तुम्हारे लिए? उस पढ़े लिखे ने उस व्यक्ति से पूछा। तो इस एशियन ने क्या किया कि कुछ सूखे पत्ते थे जमीन पर, उसने उनको इकट्ठे करके गोल सा बना दिया, यानी पत्तों का एक सर्कल बना दिया और बीच में उसने एक कीड़ा रख दिया और फिर पत्तों को उसने आग लगा दी। तो पूरे एक तौर से एक आग का गोला बन गया, सर्कल बन गया। और जैसे वो आग बढ़ती गई तो वो कीड़ा परेशान होता गया, उसको गर्मी महसूस होने लगी और वो कीड़ा अब जलने की कगार पे था ही, तब एकदम से वो अपने हाथ से उस कीड़े को उठाता है और एक बड़े पत्थर पे रख देता है। और तब उसने उस व्यक्ति से के सामने उसकी उससे आंख, आंख से आंख मिलाई और कहा, Yeshu मसीह ने ये मेरे लिए किया है कि मैं एक कीड़ा था जो विनाश की ओर निश्चित रूप से जा रहा था, उस भयानक नरक के दंड में जा रहा था मेरे पापों के कारण, लेकिन Prabhu Yishu ने मुझे उस भयानकता से, उस खतरे से उठाकर निकाल दिया और मुझे एक सुरक्षित स्थान पर मेरे पैरों को खड़ा कर दिया। वचन में लिखा है जोब की पुस्तक में 25 अध्याय 4 से 6 में, फिर मनुष्य ईश्वर की दृष्टि में धर्मी क्यों कर ठहर सकता है, और जो स्त्री से उत्पन्न हुआ है वो क्यों कर पवित्र हो सकता है? देख, उसकी दृष्टि में चंद्रमा भी अंधेरा ठहरता और तारे भी पवित्र नहीं ठहरते। फिर मनुष्य की क्या गिनती है जो कीड़ा है, और आदमी कहां रहा जो केचुआ है। तो यहां पर हमें बताता है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति जो स्त्री से जन्मा है, वो कभी ईश्वर की दृष्टि में पवित्र नहीं है, क्योंकि हम पाप का स्वभाव लेकर, पूर्वजों से पाप का स्वभाव लेकर पैदा होते हैं। चाँद और तारे तक परमेश्वर की दृष्टि में पवित्र नहीं है। और मनुष्य की क्या गिनती जो एक कीड़े के समान है। Prabhu Yishu मसीह एक कुंवारी के ज़रिए जन्मा, इसलिए वो एक ही व्यक्ति रहा इस जगत में जो पाप रहित था संपूर्ण रीति से। मृत्यु से, माफ़ करना, जन्म से लेकर मृत्यु तक वो पाप रहित था। उसने लोगों को चैलेंज किया, तुम में से कौन मुझे पापी साबित कर सकता है? और हमें उस भयानकता से बचाने के लिए हम कीड़े सरीखे मनुष्यों को उस भयानक दंड से बचाने के लिए परमेश्वर स्वयं हमारे समान मनुष्य बन गया। निश्चित रूप से पाप रहित मनुष्य बना, लेकिन फिर भी मनुष्य बनकर इस धरती पर आया। करीब एक हज़ार वर्ष पहले भविष्यवाणी Prabhu Yishu के बारे में की गई थी, भजन बाईस में। परंतु मैं तो कीड़ा हूँ, मनुष्य नहीं। मनुष्य में मेरी नाम धराई है और लोगों में मेरा अपमान होता है। वह सब जो मुझे देखते हैं मेरा ठट्ठा करते हैं और ओट ओट बिचकाते और ये कहते हुए सिर हिलाते हैं। ये Prabhu Yishu के आने वाले दुखों की भविष्यवाणी थी, उसके जन्म से करीब एक हज़ार वर्ष पहले, कि कैसे वो कहता है, मुझे तो मनुष्य की हैसियत भी लोगों ने नहीं दी, लेकिन कीड़े के समान मेरे साथ बर्ताव किया। यशायाह तिरपन, ये भी करीब 700 वर्ष पहले भविष्यवाणी थी Prabhu Yishu के जन्म से। परंतु वह हमारे ही अपराधों के कारण घायल किया गया, वह हमारे अधर्म के कामों के हेतु कुचला गया। हमारी ही शांति के लिए उस पर ताड़ना पड़ी कि उसके कोड़े खाने से हम चंगे हो जाए। लिखा है, हमारे अधर्म के कामों के कारण वो कुचला गया, जैसे कीड़ा कुचला जाता है। उस क्रूस के भयानक, दर्दनायक, क्रूर दुखों को जो उसने सहा।
और जो हमने शुरुआत में ऊपर पढ़ा था कि मनुष्य से क्या उम्मीद रखी जा सकती है जो कीड़े सरीखा है, और वास्तव में ये मेरे और आपके लिए भी सच बात है कि अगर Prabhu Yeshu मार्ग ना तैयार करता पापियों के लिए तो हमारे लिए कोई भी आशा नहीं थी। भजन चालीस एक में लिखा है, मैं धीरज से प्रभु की बाट जोता रहा, उसने मेरी ओर झुककर मेरी दुहाई सुनी, उसने मुझे सत्यानाश के गड्ढे और दलदल की कीच में से निकाला और मुझको चट्टान पर खड़ा करके मेरे पैरों को दृढ़ किया। उसने मुझे सत्यानाश के गड्ढे से, दलदल की कीच में से निकाला और मेरे पैरों को चट्टान पर दृढ़ किया। जैसे उस एशिया के व्यक्ति ने कीड़े को आग के बीच में से उठाकर एक बड़े पत्थर पर रख दिया, इस बात को दिखाने के लिए कैसे मुझे Prabhu Yishu ने सुरक्षा दी। वैसे ही भजन लिखने वाला कहता है, सत्यानाश के गड्ढे से, उस अथाह कुंड से और दलदल की कीच से, पाप की दलदल की कीच से जिसमें मैं धंसता चला जाता था, उसने मुझे निकाला और मेरे पैरों को सख्त सही बुनियाद वाली चट्टान पर खड़ा किया और मेरे मुंह में एक नया गीत डाला। यही कार्य Prabhu Yishu ने मेरे लिए किया है और आपके लिए कर सकता है यदि आप विश्वास करें। हमारे पापों को अपने ऊपर उठाकर वो क्रूस पर चला गया ताकि हम परमेश्वर से अलग ना किए जाएं, ताकि हम नरक के दंड में ना चले जाएं। Prabhu Yeshu ने कहा, इससे बड़ा प्रेम किसी का नहीं कि कोई अपने मित्रों के लिए अपना प्राण दे। ये सबसे बड़ा प्रेम है कि परमेश्वर ने हमारे लिए मनुष्य बनकर अपना प्राण दे दिया, दुख उठाया, जिसने कभी किसी को किसी से आज्ञा नहीं ली थी, वो मनुष्य का रूप धारण करके दास बन गया, अपने चेलों के पैर धोए और लोगों के लांछन सहे। यहूदियों ने, रोमियों ने उस पे ऊपर थूका, थप्पड़ मारे मोटे मोटे कांटों का ताज उसके सिर पर भोग दिया, उसके सर पर डंडा मारा, जी भर के कोड़े मारे जब तक उनकी ताकत खत्म नहीं हो गई। और ये सब कुछ सब कुछ प्रभु ने मेरे और आपके लिए सहा, ताकि हमें उस दंड में ना जाना पड़े। धन्य है वे जो अपने वस्त्र धो लेते हैं, क्योंकि उन्हें जीवन के पेड़ के पास आने का अधिकार मिलेगा और वे फाटकों से होकर नगर में प्रवेश करेंगे। धन्य है वो जिनके वस्त्र Yeshu के लहू से धुल गए हैं। वो जीवन के पेड़ के पास आप आएँगे और उस अनंत काल के नगर में, उस धन्य और महिमित नगर में प्रवेश करेंगे। अगर आप सच्चे हृदय से विश्वास करेंगे, पापों से पश्चाताप करेंगे, तो Yeshu का लहू आपको संपूर्ण रीति से शुद्ध कर देगा। तो आज ही Prabhu Yishu से प्रार्थना कीजिए। प्रभु ने आपके लिए मार्ग तैयार किया है कि आप उस आने वाली भयानक अग्नि से बच जाएँ। ये आपके ऊपर है, आप क्या निर्णय लेते हैं। परमेश्वर के अनुग्रह का द्वार अभी खुला हुआ है। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।